आज मैं क्लास नाइन्थ के NCERT बुक का चैप्टर नंबर वन जिसका नाम है नंबर सिस्टम्स, इसकी एक्सरसाइज करने जा रहा हूँ। और इसकी पहली एक्सरसाइज है exercise 1.1। Exercise 1.1 जिसमें ये चार क्वेश्चंस हैं। इन चारों क्वेश्चंस का आज हम SOLUTION देखेंगे डिटेल में। तो वीडियो शुरू करते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर वन मैंने जो है लिख लिया है। क्वेश्चन किस तरह से है कि is zero a rational number. ये एक क्वेश्चन है कि ज़ीरो या रेशनल नंबर है या नहीं है। तो आंसर तो हमारा है यस, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब बात करते हैं कि can you write it in the form P by Q, P by Q form में, where P and Q are integers and Q does not equals to zero. यहाँ पे पी और क्यू ये किस फॉर्म में कहते हैं, रेशनल नंबर का फॉर्म है। अगर कोई भी नंबर इस फॉर्म में लिखा जा सकता है तो वो क्या कहता है, नंबर रेशनल्स हैं। इंटीजर्स क्या हैं, सेट ऑफ इंटीजर्स हमारा ये होता है, यहाँ पे ज़ीरो है, वन टू थ्री और ये minus one minus two minus three, ये हमारे क्या हो गए, इंटीजर्स हो गए। तो अब पूछ रहा है कि ज़ीरो जो है ये, ये एक इंटीजर है कि नहीं है, और इसका आंसर यस है कि ये एक इंटीजर है। अब वो पूछ रहा है कि can you write it in the form P by Q, तो ये भी देख लेते हैं। अब देखिए पी यहाँ पे क्या है, इंटीजर है, तो ज़ीरो को हम क्या लिख सकते हैं, ज़ीरो अपान वन भी लिख सकते हैं, ज़ीरो अपान टू भी लिख सकते हैं, ज़ीरो अपान थ्री भी लिख सकते हैं, ज़ीरो अपान फोर। सिमिलरली इधर हम ज़ीरो अपान माइनस वन और ज़ीरो अपान माइनस टू, ये सब किसके इक्वल होते हैं, ज़ीरो। यानी ज़ीरो के नीचे अगर कोई भी हम नंबर क्यू लेते हैं और क्यू क्या नहीं होना चाहिए, ज़ीरो नहीं होना चाहिए, तो ये हमारा ज़ीरो ही होता है। पर ज़ीरो अपॉन ज़ीरो ये हमारा अनडिटर्मिनेंट है, अभी तक डिफाइंड नहीं हुआ है, तो यहाँ पर इसलिए क्यू को हम नॉन ज़ीरो लेते हैं। क्वेश्चन में भी नॉन ज़ीरो दे रखा है। तो क्वेश्चन हमारा इस तरह से था, is zero a rational number, तो उसका आंसर हो गया yes. Can you write it in the form P by Q, तो इसका भी आंसर हुआ यस, हाँ लिख सकते हैं। Where P and Q are integers, तो हमने यहाँ पर इंटीजर्स का इस्तेमाल किया है। क्यू जो है वन टू थ्री ये भी इंटीजर्स हैं, माइनस वन माइनस टू ये भी इंटीजर्स हैं। क्यू को ज़ीरो के इक्वल क्वेश्चन में भी नहीं दे रखा है और हम ज़ीरो के इक्वल लिख भी नहीं सकते क्योंकि ज़ीरो अपॉन ज़ीरो जो है डिफाइंड नहीं है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड भी हमने लिख लिया है, find six rational numbers between three and four. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पर ये क्या है, इंटीजर्स हैं। अब अगर कोई दो इंटीजर्स दे रखे हों और उनके बीच में अगर हमें रेशनल नंबर्स पूछ रहा हो, अब देखिए यहाँ पे ये पूछ रहा है सिक्स रेशनल नंबर्स, तो ये दो इंटीजर दे रखे हैं, तो हमें क्या करना है, थ्री प्लस, अगर सिक्स पूछ रहा है तो वन बाई सेवन कर देते हैं। अगर यहाँ पे सेवन पूछ रहा होता कि सेवन रेशनल नंबर्स बताइए, तो हम वन बाई एट कर देते हैं, यानी एक ज़्यादा करके यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है।
अब इसने पूछा है थ्री एंड फोर के बीच के एलिमेंट्स, ठीक है, यानी थ्री और फोर को कंसीडर नहीं करना है। तो three plus one by seven एक तो ये हो जाएगा, फिर three plus two by seven दूसरा ये हो जाएगा। अब अगर यहाँ पर ये सेवन रेशनल नंबर्स पूछ रहा होता तो हम लिखते three plus one by eight, three plus two by eight, और इस तरह से हम, चूँकि इसने सिक्स पूछा है तो हम सिक्स के हिसाब से लिख रहे हैं three by seven plus three plus four by seven, three plus five by seven, three plus six by seven, ठीक है। अब यहाँ पे सेवन हम इसीलिए ले रहे हैं चूँकि देखिए सिक्स रेशनल पूछा है तो सिक्स बाई सेवन तक ये हमने छः निकाल लिए हैं। पर अगर यहाँ पे हम सेवन ना रखते, अगर सिक्स रखते तो यहाँ पे आके ये सिक्स बाई सिक्स हो जाता, तो सिक्स सिक्स कैंसिल हो जाता, थ्री प्लस वन यानी फोर आ जाता, तो हमारा ये इसके इक्वल हो जाता, तो हम सिक्स रेशनल नंबर नहीं निकाल सकते थे। यानी अगर कोई दो इंटीजर दे रखे हों, हम मान लेते हैं पी और क्यू दो इंटीजर्स हैं, इसके बीच के अगर इसके बीच के अगर रेशनल्स पूछे जा रहे हैं, अगर मान लिया उसने एन रेशनल्स पूछे हैं, अगर वो पूछ रहा है कि एन रेशनल्स निकालिए पी और क्यू के बीच में, तो हमारा फार्मूला सिंपल सा यही है कि P plus one upon N plus one, अगला होगा P plus two upon N plus one, अगला होगा P plus three upon N plus one. इस तरह से हमारा ये चलता रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं, अगर P मैं ले रहा हूँ वन और Q ले रहा हूँ टू, ठीक है, वन और टू के, और इसमें हम मान लेते हैं कि इसने फोर रेशनल्स पूछ लिया, एन हमने अगर यहाँ पे फोर ले लिया तो ये हमारा किस तरह का आ जाएगा, one plus one upon five comma one plus two upon five comma one plus three upon five comma one plus four upon five. ये सारे हमारे क्या हैं, रेशनल नंबर्स हैं। इनको आप जो है थोड़ा सिंप्लीफाई करके भी लिख सकते हैं। जैसे ये three plus one by seven लिखा है, इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, ये हो जाएगा seven into three twenty one, twenty one plus one twenty two by seven. अब यहाँ पे इतना ट्वेंटी टू बाई सेवन आ गया, तो इसको अब आप सिमिलर देख सकते हैं, यहाँ पे ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री बाई सेवन, इस तरह से ये ट्वेंटी फोर बाई सेवन और ये ट्वेंटी फाइव बाई सेवन और यहाँ पे ये twenty six by seven, twenty seven by seven, ठीक है। तो हम इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा इतना ही है। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हमने लिख लिया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है कि find five rational numbers between three by five and four by five. अब यहाँ पे देखिए ये दोनों क्या हैं, रेशनल्स हैं, और ऊपर वाला जो हमने क्वेश्चन किया था उसमें क्या थे, ये इंटीजर्स थे, पर दोनों में से पूछ क्या रहा है, रेशनल्स। अब देखिए यहाँ पे ये होता है कि अगर कोई भी दो इंटीजर हैं, कोई भी दो इंटीजर हैं एक्स वाई जेड, या फिर कोई दो रेशनल नंबर्स हैं, उनके बीच में इनफाइनाइट रेशनल्स होते हैं। यानी हमने यहाँ पे जो तरीका निकाला है, ये जो हमने आपको तरीका बताया था, ये twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven, ये रेशनल्स होंगे। सिक्स रेशनल्स हैं थ्री और फोर के बीच में, पर इसका मतलब ये नहीं है कि यही यही रेशनल्स हो सकते हैं, इसके अलावा भी और भी रेशनल नंबर्स इसके बीच में हो सकते हैं, इनफाइनाइट मैनी हो सकते हैं, ठीक है। ये सिर्फ एक तरीका है ताकि अगर कोई क्वेश्चन आ जाए कि सिक्स रेशनल नंबर निकालिए तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ इतने ही रेशनल्स होते हैं इनके बीच में। सिमिलरली यहाँ पे भी इसके बीच में हम जो तरीका बता रहे हैं ये एक तरीका है। आप रेशनल्स जो है क्वेश्चंस अगर ऐसे आ जाएं तो आप उसमें रेशनल्स निकाल सकते हैं, पर रेशनल नंबर्स इनफाइनाइट होते हैं, और भी तरीके हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पूछ रहा है थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में फाइव रेशनल्स। अब अगर यहाँ पे देखिए ये फाइव रेशनल्स पूछ रहा है तो हम क्या करते हैं कि कोई भी अगर आपका रेशनल नंबर है, कोई भी अगर आपका रेशनल नंबर है और उसमें पूछ रहा है फाइव रेशनल्स या सिक्स रेशनल्स या सेवन रेशनल्स, तो हम क्या करेंगे, प्लस वन अपॉन, अब यहाँ पे फाइव पूछ रहा है तो यहाँ पे हम फिफ्टी कर देते हैं। अगर ये सिक्स रेशनल पूछ रहा होता है तो वन अपॉन हम सिक्सटी कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये चूँकि फाइव पूछ रहा है तो हमने वन अपॉन फिफ्टी कर दिया। या फिर आप इस तरह से भी देख सकते हैं कि अगर यहाँ पे रेशनल में जैसे ये थ्री बाई फाइव था, नीचे फाइव था तो इसलिए हमने फिफ्टी कर दिया। अगर यहाँ पे सिक्स होता तो हम यहाँ पे सिक्सटी कर देते हैं, है ना। दो तरीके हैं, एक तो आपका यहाँ पर चाहे आप देख लें और चाहे यहाँ पे देख लें, पर आप इस तरह से इसमें ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए three by fifty plus one upon fifty, और अगला हमारा रेशनल क्या होगा, three by five plus one upon two upon fifty. Similarly three by five plus three upon fifty, अगला क्या होगा हमारा, three by five plus four upon fifty. तो अगला हमारा रेशनल नंबर, इसमें हम क्या करते हैं, three by five plus five by fifty. तो ये हमारे पांच रेशनल्स आ गए, ठीक है। किसके बीच में, ये थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में। और इसको हम इसको थोड़ा अगर सिंप्लीफाई करके लिखना चाहें तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं। इसके जो है डिनोमिनेटर हम इक्वल कर लेते हैं तो उसको क्या करेंगे, यहाँ पर हम ज़ीरो यानी टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये थर्टी वन अपॉन फिफ्टी हो जाएगा। सिमिलरली ये थर्टी टू अपॉन फिफ्टी हो जाएगा, ये थर्टी थ्री अपॉन फिफ्टी हो जाएगा और ये थर्टी फोर अपॉन फिफ्टी हो जाएगा, ये थर्टी फाइव अपॉन फिफ्टी।
और ये हमारे पांचों रेशनल्स हैं किसके बीच में, थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में। तो इस तरह से हम किन्हीं भी जो है रेशनल्स हों या इंटीजर्स हों उनके बीच के हम रेशनल्स निकाल सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा इतना ही है। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर हमने लिख लिया है। क्वेश्चन नंबर फोर किस तरह से, state whether the following statements are true और फॉल्स। ये तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं, पूछ रहा है ये ट्रू हैं या फिर फॉल्स हैं। Give reasons for your answer, अगर ये ट्रू हैं तो क्यों ट्रू हैं, अगर ये फॉल्स हैं तो क्यों फॉल्स हैं। तो आंसर देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्या है, every natural number is a whole number. ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। अब पहले हम होल नंबर की बात कर लेते हैं। होल नंबर क्या होता है हमारा, ज़ीरो वन टू थ्री इस तरह से, ठीक है। नेचुरल नंबर्स हमारे क्या होते हैं, zero sorry one two three. अब यहाँ पे देखिए नेचुरल नंबर्स जो हैं वो सारे होल नंबर्स में हैं। होल नंबर्स में चूँकि ज़ीरो एक्स्ट्रा है, ठीक है, यानी नेचुरल नंबर में अगर हम ज़ीरो ऐड कर दें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, होल नंबर। तो इसका मतलब हर नेचुरल नंबर क्या है, होल नंबर है, चूँकि हर नंबर जो नेचुरल है वो होल नंबर में लाई करता है। वन भी है, टू भी है, थ्री भी है, जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं वो सारे इसमें हैं। इसका मतलब every natural number is a whole number. तो पहला स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, इसको हम लिख सकते हैं ट्रू, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट हमारा क्या दे रखा है कि every integer is a whole number. Every integer, अब इंटीजर क्या होते हैं हमारे, माइनस, यहाँ पे अगर हम देखें तो minus two, minus one, zero, one, two और इस तरह से ये इधर भी माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक में जितने भी इंटीजर्स हैं तो वो उसको हम कहते हैं इंटीजर, ठीक है। अब यहाँ पे ये माइनस वन भी है, माइनस टू भी है, होल नंबर क्या है, ज़ीरो वन टू थ्री। और यहाँ पे इसने पूछा क्या है कि every integer is a whole number. अब अगर यहाँ से मैं देखूँ तो माइनस टू ये क्या है हमारा, इंटीजर है, पर ये होल नंबर नहीं है क्योंकि इसमें माइनस का कोई भी एलिमेंट नहीं है। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट हमारा क्या हो गया, फॉल्स हो गया। अब हम बात करते हैं तीसरा स्टेटमेंट की। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि every rational number is a whole number. अब रेशनल नंबर क्या होते हैं, क्यू है ना, रेशनल नंबर्स हमारे जो होते हैं जो पी अपॉन क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ पर पी और क्यू क्या हैं, इंटीजर्स हैं, इंटीजर्स हैं, और क्यू हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं है। तो पी अपॉन क्यू फॉर्म में जो भी लिख सकते हैं। अब जैसे हम अगर ले लें वन अपॉन थ्री, वन अपॉन थ्री क्या है हमारा, रेशनल है, पर ये होल नंबर नहीं है, क्योंकि होल नंबर में क्या है, पूरे जो है इंटीजर्स हैं zero comma one comma two comma three, one upon three का इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होगा। इसका मतलब हर रेशनल नंबर होल नंबर नहीं है। तो ये वाला स्टेटमेंट भी क्या है हमारा, फॉल्स है। ठीक है, तो यहाँ पे ये हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।